वेलकम, स्वागत है आप सभी का। आज अपने लोग पढ़ेंगे क्लास टेंथ का Mathematics chapter 6 से ट्रायंगल है, ठीक है। ट्रायंगल यानी कि त्रिभुज। तो क्वेश्चन में आपको कह रहा है, मतलब ये जो है ना इमेज प्रश्न है, ठीक है। तो क्वेश्चन में आपको P S by S Q, P T by T R ये आपको गिवन दिया है और ये भी गिवन दिया है। तो इस दोनों को मदद से आपको प्रूव करना है कि यह एक isosceles triangle है। यानी कि देखिए, हम आपको प्रीवियस वीडियो में बताए थे कि बीच का एंगल से मतलब रहता है, तो बीच में आपका क्या है, एस है। तो यहाँ पे देखिए इसमें एस है, तो यहाँ का एंगल, ये जो बीच में आर है, इसका ये जो एस है, ये जो एंगल आर है, ये दोनों एक दूसरे का इक्वल है। बीच से मतलब रखते हैं, ये दोनों उल्टा पुल्टा होगा तो चलेगा, लेकिन बीच से बीच का एंगल का आपको देखने का रहता है, बीच का एंगल को। तो ये एस है, तो ये जो इक्वल होगा ना, ये आर का इक्वल होगा। यहाँ तो कोई दिक्कत। अब यहाँ पे बात आती है कि इमेज प्रश्न है, तो जाहिर सी बात है कि इमेज के साथ अपने लोग खेलेंगे, कुछ ना कुछ करेंगे, तभी जाके क्वेश्चन बनेगा। तो आपको यहाँ पे आया isosceles triangle, तो PQR एक isosceles triangle आपको प्रूव करना है, साबित करना है, प्रमाणित करना है। तो आइसोसेलेस का मतलब क्या होता है, आइसो मतलब होता है दो, ठीक है। आप याद रखो इतना कि isosceles triangle होता है ना, तो दो साइड इक्वल होगा इसका। तो वैसा त्रिभुज, वैसा ट्रायंगल जिसका दो साइड इक्वल होता है ना, उसको आइसोसेलेस बोलते हैं। क्लियर, दो साइड इक्वल होगा। और सब साइड अगर इक्वल होगा तो उसको इक्विलेटरल बोलते हैं। जैसे कि मान लीजिए ये आपका ट्रायंगल है, तो इसका मान लीजिए ये दोनों साइड इक्वल है, तो ये isosceles triangle हो गया। आप ये कंडीशन में अप्लाई कर सकते हो, ये दोनों दोनों साइड इक्वल है, तो ये भी isosceles triangle हो गया, ठीक है। इसका मान लो ये और ये इक्वल है, ठीक है, तो ये भी isosceles triangle हो गया। इसको बोलते हैं isosceles triangle. अब आइसो मतलब याद रखो दो, तो दो भी कोई भी साइड होगा, कोई भी लेंथ होगा, कोई भी लाइन सेगमेंट होगा, कोई भी भुजा होगा, वो बराबर होगा, isosceles triangle हो गया। तो इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे, इस क्वेश्चन को करने, करने के लिए आपको एक और याद करना पड़ेगा कि bpttheorem क्या होता है। यानी कि दो कॉन्सेप्ट है इस क्वेश्चन को करने के लिए, ठीक है। पहला है thales theorem, जिसको बीपीटी भी बोलते हैं, और सेकेंड है आइसोसेलेस क्या होता है, ठीक है। बाकी थोड़ा बने लगाइएगा तो क्वेश्चन बन जाएगा, इजी है। तो bpttheorem क्या होता है, इसी का दूसरा नाम है, पहले तो इसका फुल फॉर्म जान लीजिए, बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम, ठीक है। इसका सेकेंड नाम है thales theorem, क्योंकि थेल्स जो थे मैथमेटिशियन थे जिन्होंने इसको प्रूव किया था, इसलिए उनके नाम पर पड़ गया thales theorem, thales theorem, ठीक है। तो ये क्या करने की कोशिश करिए, अभी आप सिंपल में समझो कि मान लो एक ट्रायंगल है, क्लियर, कुछ भी मान लो ए है, बी है, सी है।
तो कोई एक साइड पकड़ो, ठीक है, या तो ये साइड लो या तो ये साइड लो। अभी मैं क्या बता रहा हूँ कि bpt theorem that means thales theorem क्या होता है। तो कोई भी साइड पकड़ो, या तो ये साइड लो या तो ये साइड लो या तो ये साइड लो। मान लीजिए हम ये साइड लेते हैं, ये साइड लेते हैं, इस साइड के पैरेलल दैट मीन्स समांतर, ठीक है, कोई लाइन खींचो, ये लाइन खींचे, इसके पैरेलल ये लाइन क्या किए खींचे, तो ये दोनों ये दोनों पैरेलल हुआ। तो bpt theorem क्या कहती है कि त्रिभुज का, ट्रायंगल का कोई भी एक साइड के पैरेलल कोई एक मतलब लाइन खींचोगे ना, कोई एक साइड के पैरेलल कोई एक पैरेलल लाइन खींचोगे ना, तो ये जो पैरेलल लाइन है किस को मतलब इंटरसेक्ट किया है, ये दोनों साइड को इंटरसेक्ट किया है, यहाँ पर P पर और यहाँ पे Q पर। तो bpt theorem क्या कहती है कि कोई भी एक साइड के अकॉर्डिंग यानी कि पैरेलल एक और मतलब साइड यानी कि लेंथ ऐसे करके मतलब खींचोगे तो वो लेंथ क्या करेगी, जो अदर साइड होगा ट्रायंगल का, ये वाला और ये वाला, तो उसको मतलब इक्वल में क्या करेगा, डिवाइड करेगा, इक्वल प्रोपोर्शनैलिटी में डिवाइड करेगा। दैट मीन्स क्या, ये जो ए पी हुआ, ये जो ए पी हुआ, ये इक्वल हो जाएगा क्या चीज़ का, पी बी का, और ये जो ए क्यू होगा, ठीक है, ये इक्वल होगा क्या चीज़ का, क्यू सी का। तो ये कहता है एक तरीका से thales theorem. इसको आप, इसको मैं इसे करके और बताता हूँ। देखो ये है, ये ट्रायंगल है। अभी अपना लोग क्या किए, ये साइड लिए, अब मैं साइड चेंज कर देता हूँ, अब मैं ये साइड ले लेता हूँ। इस साइड के अकॉर्डिंग अगर हम खींचेंगे लाइन तो ये हो गया, ये होगा, तो ये तो ये तो एक साइड हो गया, पहले नाम दे देते हैं, पी दे देते हैं, क्यू दे देते हैं, आर देते हैं। तो इसके अकॉर्डिंग ये पैरेलल लाइन हुआ, ऐसे करके आप सिंबल भी दे सकते हो, ये पैरेलल लाइन हुआ। तो ये जो ये जो लाइन हुआ, ठीक है, ट्रायंगल के अदर दो साइड, अदर अदर हम क्यों कहते हैं, बाकी बचा हुआ दो साइड, क्योंकि इसके अकॉर्डिंग तो आपने ये लिया तो इसको मेंशन नहीं करना, इसको छोड़ दीजिए, मतलब मन में काटना है। तो ये अदर साइड या तो ये साइड हुआ या तो ये साइड हुआ, इसको इंटरसेक्ट किया है डिस्टिंक्ट पॉइंट पर, यानी कि दो अलग अलग बिंदु पर, एगो यहाँ एगो यहाँ, और तो कहीं कर नहीं रहा है, यहाँ यहाँ। तो या अब अब इसको ऐसे करके घुमा दो, देखो इस हिसाब से कर दो, तो यहाँ पे कुछ मान लो एक्स मान लो, वाई मान लो, तो ये जो क्यू एक्स होगा, क्यू एक्स होगा और ये एक्स आर होगा, ये जो इक्वल होगा ये इसका इक्वल होगा, ठीक है, ये इसका इक्वल होगा, इसका इक्वल होगा वाई पी, ठीक है, इसको उल्टा पुल्टा कर सकते हो, ठीक है। अब ये thales theorem था। अब हम एक बात बताओ, इसका आप उल्टा कर दो, कन्वर्ज कर दो। अगर मान लो ये आपको दिया रहेगा तो इसका मतलब ये दोनों पैरेलल हुआ ना, तो ये यहाँ पे अप्लाई होगा, इसका इसका कन्वर्ज अप्लाई होगा, यानी कि विलोम अप्लाई होगा। मान लो आपको ये ऐसे करके दिया है समझाने के लिए, तो मान लीजिए एक्स हुआ, वाई हो गया, जेड हो गया, और ऐसे करके मान लीजिए पी हो गया और ये क्यू हो गया। मान लो आपको कोई आके बोलेगा क्या कि यहाँ पे यहाँ पे एक्स पी बटे पी वाई है, ये बराबर एस क्यू, इस इस टाइप का आपको कोई कंडीशन दे देगा। मान लो ऐसे भी दे सकता है, चार दे सकता है समझाने के लिए, आर दे सकता है, ठीक है, चार दे देगा, आर दे देगा, ठीक है। और यहाँ पे मान लीजिए सोलह दे देगा और यहाँ पे चौंसठ दे देगा, इस हिसाब से आपको कोई दे देगा। तो कहने का मतलब यही हुआ, आप इसको आप चेक करो, इस इस हिसाब से लिखिए, इसको चेक करो तो चार बटा आठ आया, यहाँ पे क्या आ गया मान लो सोलह बटे चौंसठ आ गया, ठीक है। अब इसको काटो, चार का चार और चार दूना आठ, ठीक है, और यहाँ पे इस हिसाब से आया एक बटा दो, लेकिन यहाँ पे सोलह का सोलह, सोलह चौक चौंसठ, एक बटा चार आया। तो अब यहाँ पे देखिए ये दोनों इक्वल नहीं हुआ, ये दोनों इक्वल हुआ ना, तो यानी कि ये दोनों जब भी इक्वल नहीं हुआ तो ये भी इक्वल नहीं हुआ, ये भी इक्वल नहीं हुआ, तो यानी कि ये ये वाला जो लाइन है ना इसके इक्वल नहीं होगा, यानी कि ये वाला पैरेलल इसके इक्वल नहीं होगा, ऐसे तो ये ये गलत हो जाएगा। अब मान लीजिए कोई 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 दूसरा केस लेते हैं, ये है और ये है, इस हिसाब से है, तो मान लो इसको मान लीजिए मैंने पी लिया, उसको क्यू लिया, इसको आर लिया, इस हिसाब से मैंने मान लीजिए एक्स लिया, मैंने वाई लिया, ठीक है, कुछ भी आप ले सकते हो, आपका अपना मर्जी है। यहाँ पे मान लो मैंने सात लिया, ठीक है, और यहाँ पे मान लीजिए इक्कीस लिया मैंने, ठीक है, अब इक्कीस लिया तो इधर मान लो मैंने ये सात लिया और ये वाला पी एक्स यानी कि पी एक्स इसके यहाँ पे क्या हुआ एक्स क्यू के, यहाँ पे इक्कीस लिया। यहाँ पे कुछ ऐसा चीज़ ले लेंगे, मान लो कुछ भी ले लेंगे कि इसको काट के सात बटा इक्कीस ही आएगा, कुछ भी रह सकता है मान, ठीक है, कॉम्प्लेक्स में। अरे सवाल में इस टाइप का बहुत सारा क्वेश्चन भी दिया है, ठीक है। तो अब मान लो यहाँ पे कुछ रहेगा, कुछ भी रहेगा, यहाँ पे ऐसा कुछ भी रहेगा, यहाँ पे क्या रहेगा, कुछ भी रहेगा, कुछ भी का मतलब जैसे कि सात बटा इक्कीस है ना, इक्वलेटरल में इसको तोड़ दो, दो दे दो, यहाँ पे दो दो दो, तो चौदह और एक दूना बयालीस, मान लो चौदह चौदह और बयालीस रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे मान लो चौदह बयालीस रहेगा, चौदह रहेगा और बयालीस रहेगा, चौदह और बयालीस रहेगा, तो तो साठ बटा इक्कीस हुआ। यहाँ पे मान लीजिए चौदह बटा एक सेकेंड, चौदह बटा बयालीस हुआ, तो सात इक्कीस हो गया, तो एक बटा तीन आया। यहाँ पे चौदह तिया बयालीस, यहाँ पे एक बटा तीन हुआ। तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि इस रूल को ये वेरीफाई कर रहा है, पी क्यू बटे एक्स क्यू और पी वाई बटे वाई वाई आर, यानी कि ये जो हुआ ना, ये इस ये वाला बटा ये वाला और ये वाला बटा ये वाला, ये एक दूसरे का प्रोपोर्शनेट में क्या है, बराबर है, यानी कि ये समानुपात एक दूसरे का क्या है, बराबर है। तो ये जब ही ये दोनों बराबर हो गया तो अब हम कह सकते हैं कि ये जो हुआ ना एक्स वाई हुआ ना, ये जो एक्स वाई हुआ ना, ये क्यू आर के क्या है, पैरेलल है, ठीक है, क्यू आर के क्या हो गया, पैरेलल है। तो इसको आप क्या बोलोगे, thales theorem का उल्टा, यानी कि कन्वर्ज और कन्वर्स ऑफ thales theorem ये देगा तो आप क्या बोलोगे, ये वाला, ये दोनों बराबर होगा, ये दोनों बराबर होगा तो बोलोगे ये बराबर होगा, तो ये था, ठीक है। अभी क्वेश्चन आपका बन गया। देखिए तो क्वेश्चन का शुरुआत क्या करेंगे, सबसे पहले जो गिवन में दिया है उसी से स्टार्ट करेंगे। तो पहले लिख देते हैं सोल्यूशन। अब देखो, अब आपको थोड़ा समझ में ज़्यादा आएगा। सबसे पहले यहाँ पे जो क्वेश्चन में दिया है वो उतार दीजिए, पी एस बटे एस क्यू, क्योंकि इसी से कुछ जुगाड़ लगाएंगे। पी टी अब बट यहाँ पे क्या उतार दो, टी आर। यहाँ तो कोई दिक्कत। अब देखिए, अब जो मैं अभी बताया हूँ ना वो रूल यहाँ पे अप्लाई करो। मैं अभी तुरंत क्या बताया, तुरंत में क्या बताया कि ये वाला और ये वाला और ये वाला इस टाइप का था। तो मैंने अभी पता है यहाँ पे एगो लाइन खींचा, यहाँ पे एक्स हो गया, वाई हो गया और ये जेड हो गया, ठीक है। तो ये जो है ये वाला ये इसके इक्वल होगा और ये इसके इक्वल होगा, तब हम कह सकते हैं कि ये दोनों दोनों पैरेलल है। अभी मैंने ये सब बताया है ना, तो वही है। तो अब यहाँ पे देखो पी एस है, तो ये वाला आपका हो गया पी एस, ठीक है। पी यहाँ पे टॉप पे दे देना, कोई मतलब यहाँ पे ऐसे है, मैं साइड पे लिखा है ना, आप ऐसे दे देना, ये सब कोई मायने नहीं रखता है, ऊपर में अच्छा लगेगा इसलिए बस, और कोई बात नहीं। चलिए, तो ये जो पी आई, अब देखिए यहाँ पे पी एस है और ये इक्वल है, मतलब सॉरी पी एस और बट्टा एस क्यू, ये इक्वल है किसका, ये यहाँ पे पी टी आर बटे टी आर का, ठीक है। तो अब बताओ कि ये वाला बटा ये वाला और ये वाला बटा ये वाला, तो यानी कि ये जो है ये और ये इसके पे क्या हो गया, पैरेलल हो गया, हो गया ना। तो हम लिख सकते हैं यहाँ पे कि यहाँ पे हम लिख सकते हैं एस टी पैरेलल हो गया क्या चीज़ का, क्यू आर से। थ्योरम सिक्स पॉइंट टू भी है, तो यहाँ पे आप लिख सकते हो कन्वर्ज, कन्वर्ज अभी मैंने बताया ना कन्वर्ज ऑफ बीपीटी। फिर कोई क्या लिखेगा, कोई पर्सन लिखेगा converge of Thales theorem, BPT लिखो या क्या लिखो यहाँ पे Thales theorem, converge of Thales theorem. एक सेकेंड, रीजन में दोनों ने लिख देना, एक converge of Thales theorem, Thales theorem capital में दीजिएगा, क्योंकि किसी का नाम जो होता है ना प्रॉपर नाउन होता है, प्रॉपर नाउन का हमेशा प्रॉपर नाउन का पहला लेटर जो होता है ना कैपिटल होता है, इसलिए, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे हो गया। अब यहाँ पे थोड़ा सा मैंने तो शुरू शुरू में क्या बोला था, दो दो चीज़ इसमें मेन है, ठीक है। पहला है isosceles triangle क्या होता है, दूसरा thales theorem, और एक चीज़ और है, ठीक है, जो मैं भूल गया था, एक चीज़ और है। एक चीज़ और क्या है कि देखिए आपको थोड़ा ये सब थोड़ा जाना जरूरी है कि ये लाइन है और ये लाइन है, ये एक दूसरे का पैरेलल हुआ, ठीक है, और ये एक ट्रांसवर्स लाइन हुआ। तो यहाँ पे कुछ ये रूल को फॉलो करेगा, बहुत सारा रूल सब होते हैं। अभी अपने लोग उतना नहीं समझेंगे, अभी अपने लोग समझेंगे corresponding angle, corresponding angle, corresponding angle क्या होता है, देखिए संगत कोण, संगत कोण। अभी संगत कोण को कौन क्या होता है, देखिए मान लीजिए आप दो भाई हो, ठीक है, दो भाई हो, आपकी माँ ने क्या किया, आप दो भाई हो तो दो भाई को मैंने मान लिया चिंटू पिंटू, चिंटू एक भाई चिंटू है, एक भाई पिंटू है, ठीक है, एक भाई पिंटू है, ठीक है। तो अब अपने लोग का मम्मी क्या किया, आपका मम्मी क्या की कि आपको दायां गाल पर एक थप्पड़ मारी, ठीक है, आपने कोई गलती किया, ठीक है, तो आपको दायां गाल पे एक थप्पड़ मारी, ठीक है। तो पिंटू हंसने लगा, क्योंकि आपको पीटा लगा तो पिंटू हंसने लगा। तो पिंटू के भी दाएं गाल पर मम्मी एक थप्पड़ मारी। तो यहाँ पे आप क्या नोटिस किए कि आपको भी दायां गाल पे एक थप्पड़ मारी खींच के, और अब पिंटू को भी एक थप्पड़ दाएं गाल पर मारा, तो एक ही चीज़ एक ही गाल पर दोनों भाई को मारा, तो यानी कि आप संगत गाल हो गया आपका, बात समझे, ठीक है। आप, आप कुछ गलती किए तो आपकी माँ ने आपको दायां गाल पर एक थप्पड़ खींच दिया, लगा दिया चपाट, ठीक है। तो पिंटू हंसने लगा, पिंटू को भी आपकी माँ ने दाएँ गाल पर मारा एक थप्पड़। तो अब यहाँ पे क्या करो, दायां दायां एक ही चीज़ है ना, एक ही गाल पर, दायां गाल पे मारा तो पिंटू को भी दायां गाल पे मारा। मान लीजिए सपोज कीजिए कि आपको बायां गाल पे मारा तो पिंटू को भी बायां गाल पे मारा, तो एक ही चीज़ दोनों में कॉमन हुआ ना, इसी को बोलते हैं कोरस्पॉन्डिंग एंगल। यानी कि यहाँ पे मान लीजिए एंगल एक है, ठीक है, तो यानी कि ये जो लकीर है इस लकीर के इसके इधर है एंगल एक, तो अब यहाँ पे गौर करो ये भी लकीर के इसके इधर होगा, तो यानी कि एंगल एक होगा एंगल दो के बराबर, तो ये होता है, ये दोनों बराबर होगा, यानी कि पचास डिग्री होगा। मान लो एक बात करते हैं, तो इधर भी क्या होगा, पचास डिग्री होगा। ये होता है एक तरीका से कोरस्पॉन्डिंग एंगल। फिर आप इसको ऐसे समझो, इसको आप ऐसे समझो, मान लो इस टाइप का। तो देखिए अब यहाँ पे मान लीजिए छः है, एक बात करते हैं समझाने के लिए, तो देखो ये लकीर है, ये दोनों दोनों पहले पैरेलल है, इसके ये ट्रांसवर्सल है, ठीक है, इंटरसेक्ट किया है, तो ये छः है। अब बताओ ये लकीर है तो इस लकीर के नीचे में छः है, तो अब इस लकीर के भी नीचे में ये जो होगा तो ये ये दोनों कोरस्पॉन्डिंग होगा, क्योंकि इस लकीर के नीचे वाला इस लकीर के नीचे वाला, तो इस लकीर के नीचे में मान लीजिए सत्तर डिग्री का कोण बना, कुछ भी हो सकता है समझाने के लिए, तो इधर भी क्या बनेगा सत्तर डिग्री, ये होता है करस्पॉन्डिंग एंगल। फिर देखो मान लीजिए यहाँ पर है, यहाँ पे मान लीजिए है बहत्तर डिग्री, को हम समझाने के लिए बोल रहे हैं, आप कुछ भी ले सकते हो, बहत्तर डिग्री है। देखो इस लकीर के नीचे में बहत्तर डिग्री है तो इस लकीर के नीचे में भी बहत्तर डिग्री होगा, इसको बोलते हैं कोरस्पॉन्डिंग एंगल। अब इसका उल्टा करो, अब उल्टा करो, देखो यह लकीर हुआ, ठीक है। अब मान लो, अब मान लो ये यहाँ पर, यहाँ पे मान लीजिए बात करते हैं चौंतीस डिग्री है, देखिए, और यहाँ पे चौंतीस डिग्री है, तो अब उल्टा करो, उल्टा करो, जब ये दोनों ये दोनों पैरेलल हुआ, ठीक है, तो ये दोनों दोनों बराबर हुआ, कोरस्पॉन्डिंग बराबर हुआ। जब देखिए ये भी कोरस्पॉन्डिंग हुआ, कैसे समझे, ये लकीर के और इसके, देखिए मेरे हाथ पर गौर करो, ये वाला और ये वाला के बीच में, यानी इस लकीर के ऊपर इसके इधर, तो इसमें भी इस लकीर के ऊपर और इसके बगल में, तो यानी कि ये दोनों जब बराबर होगा तो हम क्या कर सकते हैं, ये दोनों दोनों क्या होगा, पैरेलल होगा, तो यानी कि ये भी कन्वर्ज हो गया, ठीक है। तो अब यही चीज़ यहाँ पे अप्लाई करो, देखो क्या है कि देखो ये चीज़ यहाँ पे अप्लाई करो, ये एस था, ठीक है, और ये टी था, फिर यहाँ पे क्या था, ये क्यू था, और यहाँ पे क्या था, आर था, ठीक है, इस हिसाब से था। अब देखो अब यहाँ पे क्या है, S T parallel Q R है, देखो एस टी और पैरेलल क्या है, क्यू आर है। तो जब एस टी और पैरेलल क्यू आर हुआ, ठीक है, तो इसको मान लीजिए ट्रांसवर्सल लेने ऐसे करके खींच रही है। अब इधर से लो इधर से लो, हम इधर से लेते हैं, तो ये ऐसे करके खींच रही है, ये हुआ ना ऐसे, ये हुआ ना, इसको और आगे बढ़ाते उसे, उसे आपको देखो ट्रांसवर्सल का कितना आदमी क्या समझेगा, काटिए देगा बीच से, ऐसा नहीं होता। टच ट्रांसवर्सल यानी कि टच करना चाहिए ये ना। तो ये भी देखो, ये भी ऐसे करके ये भी इंटरसेक्ट किया, टच करना चाहिए। जरूरी नहीं कि वो विद्यार्थी देख लेता है किताब से में बीचे में सोचता है कि ऐसा ही है बीचों, ऐसा कुछ नहीं होता है। यहाँ भी देखिए इस लकीर के नीचे का और इस लकीर के ऊपर का, तो ये दोनों दोनों में क्या बराबर है। मान लीजिए एक एंगल एक हुआ, एंगल दो हुआ, तो एंगल एक बराबर क्या हो गया, एंगल दो हुआ। ऐसा मैंने क्यों किया, क्योंकि ये और ये आपने बोला पैरेलल है, तो ये दोनों दोनों पैरेलल है तो दोनों बराबर होगा, और ये दोनों बराबर होगा तो दोनों पैरेलल है, इस हिसाब से, ठीक है। अब यही चीज़ यहाँ पे अप्लाई करो, तो यहाँ पे आप लिख सकते हो, यहाँ पे आप ऐसे करके लिख सकते हो, इसलिए देखिए यहाँ पे सो भी दे सकते हो, आपका अपना मर्जी। तो यहाँ पे लिख सकते हो इसलिए कोरस्पॉन्डिंग एंगल क्या है, PST, ये जो इक्वल होगा क्या चीज़ के, PQR के इक्वल होगा। रीजन में क्या लिखोगे आप, कोरस्पॉन्डिंग एंगल, कोरस्पॉन्डिंग एंगल्स। मैंने अभी कुछ देर पहले आपको एक चीज़ बोला, इसे प्रीवियस वीडियो में भी मैं आपको बोला था। देखिए आप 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 ऐसे लिखो, एंगल एस लिखो, या आप लिखो टी एस क्यू लिखो, टी एस क्यू लिखो, ठीक है, या आप लिखो एंगल क्यू एस टी लिखो, ठीक है, कुछ भी चीज़ लिखो, ठीक है। आपको जो मेन मतलब रहना चाहिए ये एस से रहना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे है ना, ये देखो ऐसे करके, ये इसमें क्या है, PST लिखो, देखो एंगल PST लिखो, ठीक है, या एंगल टी एस पी लिखो, या एंगल एस लिखो। आपको कुछ मतलब इससे इससे आपको कोई लेना देना नहीं है, आपको ये ये बीच वाला से मतलब है, इस इस बीच वाले से आपको मतलब है, ठीक है। यहाँ पे हुआ ना, यानी कि अपने लोग का जो ये जो एस हुआ इस लकीर के ऊपर का, फिर इस लकीर के ऊपर का इक्वल हुआ, यानी कि ये दोनों क्या हो गया, इक्वल हुआ। ऐसा मैंने क्यों किया, क्योंकि ये वाला और ये वाला जब भी पैरेलल है तो ये दोनों इक्वल होगा, ठीक है। यहाँ पे भी सेम अप्लाई कीजिए, ये दोनों भी इक्वल होगा इस हिसाब से। क्यों, कोरस्पॉन्डिंग एंगल से। कोरस्पॉन्डिंग एंगल क्या, अभी मैंने वहाँ वाला एग्जाम्पल दिया था ना, तो वही कोरस्पॉन्डिंग एंगल, ठीक है, ठीक है। अच्छा अब आगे देखिए, अब आगे क्या है, बट आपको लेकिन किताब में क्या दिया, किताब में तो ये दिया है, बुक में तो ये दिया है, तो ऐसे करके उतार लेंगे। आपको यहाँ पे कुछ नज़र आता होगा, क्या नज़र होता है, आता है कि दो हाथ ऐसे करके उठाएं, ठीक है, दो हाथ उठाएं, तो ये दायां हो गया और ये बायां हो गया, हुआ ना बायां और ये दायां, तो बायां वाला दोनों एक जैसा है, बायां वाला दोनों एक जैसा है, तो ये उड़ गया, ठीक है, तो ये दोनों भी एक दूसरे का इक्वल होगा। इसको आप ऐसे करके बना भी सकते हो, देखो एंगल PST, ठीक है, ये बराबर हो गया क्या चीज़ का, एंगल PQR का, क्लियर। आप इसको इक्वेशन वन मान सकते हो, आपका अपना मर्जी, ठीक है। Angle P S T, angle P S T बराबर क्या हो गया, एंगल PRQ, ठीक है, इक्वेशन टू मान लो। आप खुद सोचो, ये खुद से तो कट नहीं रहा है, साइन बदल के काटेंगे तो यहाँ पे प्लस है, यहाँ पे प्लस है तो माइनस दे देंगे, प्लस प्लस है तो माइनस देंगे, ये दोनों दोनों कट गया तो जीरो हो गया। अब इसको ऐसे करके उतार देंगे। आप टीचर को समझाइएगा ना कि कैसे हुआ बराबर, तो इतना आप लंबा चौड़ा भाषण नहीं देना है, ठीक है, कि आपको तुरंत में बनाना है। ये हो गया, ऐसे हो सकता है ना। अब देखो, अब इसको ऐसे कर लो, आइए इधर कर लो। अब बोलेगा सर साइन कहाँ बदला, देखिए हम इस सब को उठाए हैं, मान लो दो बराबर सात है तो सात को इधर के दो को इधर के, अब मान लो साइन बदलबो करेंगे तो प्लस है बराबर इधर चला गया तो माइनस, फिर प्लस है बराबर इधर चला गया तो माइनस, ये कट गया कट गया तो सात बराबर दो है, फर्क नहीं पड़ा। इसलिए जब दोनों को हम हेर फेर करते तो अब साइन नहीं बदलते। देखिए पूरा इधर गया ना और ये पूरा इधर गया ना, अगर मान लीजिए आप बदलबो करेंगे तो देखिए बदलबो करेंगे तो माइनस है, फिर ये तो कटिए गया, तो इसलिए पूरा को ये पूरा उठा के इधर दिया ना, इसलिए। अब देखो PQR माइनस बराबर के इधर चला गया तो क्या हो गया PRQ। अब बोलेंगे जीरो कहाँ गया, तो जीरो में जो जोड़ेंगे तो बात तो बराबर हुआ ना। देखो जीरो तो जीरो, फिर माइनस इधर गया तो प्लस, बात बराबर हुआ, PQR बराबर क्या हो गया PRQ। तो इतना अपने लोग नहीं लिखे, डायरेक्ट ये लिख देते हैं, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे आप मान सकते हो इक्वेशन वन, ठीक है, और ये आप लिख सकते हो गिवन, गिवन इक्वेशन टू लिख सकते हो, टेंशन वाली कोई बात नहीं है यहाँ पे। और यहाँ पे लिख सकते हो from equation one and two, from समीकरण एक और दो से एवं दो से, from equation one and two. तो देखिए अभी मने में कर लेंगे, ये दोनों दोनों बराबर हो गया तो ये दोनों बराबर कर दीजिए। अब नाइन्थ क्लास में आप एक चीज़ पढ़े होगे, देखिए यहाँ पर एक और कॉन्सेप्ट है, ये वही तीन चार कॉन्सेप्ट है, ठीक है। अब ये नहीं बोलेगा सर आपने बोला था तो दो ही कॉन्सेप्ट है, लेकिन आप देखो निकल के सामने आ रहे हैं। मैंने मेजर की बात की, ठीक है, मेजर इसमें thales theorem था, ठीक है, और बाकी तो नौमा isosceles triangle क्या है, सातवीं आठवीं में से बच्चे लोग पढ़ते आ रहे हैं। फिर अभी मैं बताऊंगा तो वो भी नॉर्मल है, ये क्या कहते हैं, ये इंटरनेट अल्टरनेटिव एंगल सब होता है, कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल, ये सब नॉर्मल बात है। तो कॉन्सेप्ट है, तीन चार पांच कॉन्सेप्ट है, वो आपको आ जाएगा तो कुछ नहीं है। मेन इसमें thales theorem था, ठीक है, BPT BPT basic proportionality theorem, that mean Thales theorem था। अब यहाँ पे एक चीज़ देखिए, ये और ये एक ट्रायंगल है, ठीक है, इसको मैंने एक्स माना, वाई माना, जेड माना, कोई भी दो एंगल बराबर है, मान लो ये एक है तो ये एक कुछ भी एक की जगह पर एक दो तीन चार पाँच कुछ भी एंगल, ठीक है, और ये मान लीजिए दो है, तो जब एक एंगल और दो एंगल बराबर होगा ना, जब दो एंगल बराबर होता है तो उसके आमने सामने का साइड भी बराबर होता है। तो देखिए जब ये दोनों एंगल बराबर है तो इसके सामने वाला जो साइड है ये वाला और इसके सामने वाला साइड ये ये दोनों भी बराबर होगा, ऐसा रूल होता है, नाइन्थ का थोड़ा में पढ़े होंगे आप। फिर देखो मान लो हम समझाने के लिए दे रहे, ठीक है, मान लो ये साठ डिग्री है, ठीक है, और ये भी साठ डिग्री है, तो देखो ये ये दोनों एंगल बराबर है, ठीक है, ये दोनों एंगल बराबर है, तो अब ये दोनों एंगल बराबर है तो अभी हम रूल क्या है, जब दो एंगल बराबर होता है ना तो उसका आमने सामने का यानी कि सम्मुख भुजा भी जो होता है ना अपोजिट साइड्स, वो भी क्या होता है इक्वल होता है। तो इसके सामने वाला ये, इसके सामने वाला इक्वल है, इसको इसको फिर उल्टा कर लो, इधर मान लो मान लो सत्तर डिग्री, इधर भी मान लो मान लीजिए सत्तर डिग्री, तो ये एंगल बराबर है तो इसका सामने वाला साइड ये, इसके सामने वाला साइड ये इक्वल होगा। फिर एक कंडीशन और देखो, कुछ भी ले सकते हो आप उल्टा पुल्टा, ठीक है। फिर मान लीजिए पी है, क्यू है, आर है, इसको जब मान लो मान लो तीस डिग्री है, यहाँ पे मान लो ये साठ डिग्री है, ऐसे करके, सॉरी एक रंग लेंगे ना, एक जैसा लेंगे, तो ये तीस डिग्री है, ये भी तीस डिग्री है, तो ये एंगल ये एंगल बराबर है, तो इस एंगल के ठीक सामने वाला देखो नाक के सामने में, इसके ठीक सामने में ये है तो ये वाला, इसके ठीक सामने में ये, तो ये दोनों इक्वल होगा, तो इस हिसाब से होता है, ठीक है। अब यही वाला यहाँ पे अप्लाई करो, देखो यही same to same ditto apply करो, पी क्यू आर है, पी क्यू आर, अब यहाँ पे ये अप्लाई करो, देखो मैंने बीच वाला हटा दिया, ये जो है ना इसको हटा दिया कंफ्यूज से बचने के लिए, पी क्यू आर। अब यहाँ पे देखो मैंने यहाँ पे क्या बोला आपको, बीच से मतलब है, अब मैंने अभी बोला ना, तो ये क्या है angle P Q R, angle P Q R बराबर क्या चीज़ का है, angle P, P R Q, P R Q. तो मैंने अभी बोला कि बीच से मतलब है, बीच में क्या एंगल क्यू, तो एंगल क्यू ये वाला, और क्या है यहाँ पे एंगल आर, तो ये वाला, तो एंगल क्यू एंगल आर, ठीक है। तो ये इसको आप भूल जाइए, काटना नहीं है, मन में काटना, ठीक है, मन में ये वाला ये वाला भूल जाओ। अब बताओ अभी मैंने क्या बताया, ये क्यू, ये एंगल क्यू है, ये एंगल आर के बराबर है, अभी बताया ना, तो एंगल क्यू के सामने का एंगल ये साइड ये वाला, और एंगल आर के सामने का भुजा साइड ये वाला, तो ये दोनों बराबर है। तो यानी कि, यानी कि ये जो एंगल है, ये जो एंगल है, ये वाला, सॉरी एंगल कहते हैं, ये जो साइड है, साइड होगा, ये जो साइड है, ये दोनों साइड क्या होगा, बराबर होगा। बात समझे ना, आपको चित्र में ऐसे नहीं देना, हम समझाने के लिए दे रहे हैं, ठीक है। ये इक्वल होगा तो हो गया। तो यहाँ पे आप लिख देंगे ऐसे करके, यहाँ पे, यहाँ पे ऐसे करके यहाँ पे लिख देंगे पी क्यू आर क्यू, तो क्यू के सामने वाला क्या है, पी आर है, पी आर, फिर एंगल आर है, एंगल आर के सामने का पी क्यू। अब इसको उल्टा पुल्टा भी कर सकते हो, इसको देखो ये वाला इधर दे सकते हो, ये वाला इधर, मतलब कोई आदमी ऐसे लिखेगा पी क्यू बराबर पी आर, फिर कोई लिखेगा पी आर बराबर पी क्यू, ये बराबर का साइन है ना, तो बराबर का साइन में दो बराबर मान लीजिए दो बट्टा तीन है, ठीक है, ये लिखिए, ये लिखिए, ठीक है। यहाँ पे फिर चार बट्टा मान लीजिए छः है, सम समझाने के लिए कि दोनों बराबर है, तो इसको ऐसे लिखो, कोई टेंशन वाली कोई बात नहीं। यानी कि एक्स बराबर वाई लिखो, वाई बराबर एक्स लिखो, एक ही है ना, क्योंकि बराबर है ना, तो इसलिए तो ये बराबर ये लिखो या ये, ये बराबर लिखो, कुछ भी लिखो, कुछ नहीं। अब यहाँ पे रीजन क्या देंगे, रीजन देंगे, देखिए ऐसे लिखेंगे तो लंबा समय लग जाएगा कि हम जानते हैं कि दो एंगल बराबर होगा तो उसके आमने सामने का भुजा भी बराबर होगा। We know that, we know that, we know that if angles are equal then opposite sides are also equal, तो तुम बहुत समय लग जाएगा, तो आप शॉर्टकट में लिख दो sides, sides opposite the equal angles. अब थोड़ा और बढ़ा दो, आर इक्वल लिख दो, E Q U L equal ऐसे लिख दो, ठीक है। अब ऐसे अगर नहीं लिखना चाहते हो तो आप एक और है, तो यह है क्या है, साइड्स, अब साइड्स मतलब दो है ना, दो है ना, तो इसलिए sides opposite the equal angles, ठीक है, sides opposite the equal angles are equal. या आप ऐसे नहीं लिखना चाहते हो तो रीजन में ऐसे लिख दो, और लेकिन एक ही लिखना है, दो नहीं लिखना है। Opposite sides of opposite angles are equal, यानी कि opposite side, opposite side, opposite side, ठीक है। अब अपोजिट एंगल, अपोजिट एंगल के, अपोजिट एंगल के अपोजिट साइड क्या होता है, आपस में बराबर होता है। ये लिख दो, जो मन होता है वो लिखो। अब यहाँ पे देखो कि अब यहाँ पे देखो ये क्या था, ये PQR था, तो इसका दोनों साइड क्या है, बराबर है। तो आप समझ गए ना, स्टार्टिंग मैंने कहाँ से किया था, एक ट्रायंगल है, इसका दो साइड आपस में बराबर है, तो किसका दो साइड आपस में बराबर होता है, कौन सा ट्रायंगल का, isosceles triangle का, तो हो गया ना isosceles triangle. तो लिख देंगे यहाँ पे हेंस या so, hence triangle PQR is an, N क्यों लगा, क्योंकि वोवेल है ना, ए आई ओ यू रहता है ना, तो शुरू शुरू में एन लगता है, इसलिए एन लगा। A triangle PQR is an isosceles triangle, proved, P R O V E D, proved. तो अच्छा से लिखिएगा, इधर एकदम साफ पेज में, इधर इधर लिखना है, इधर लिखना है, अच्छा पेज में लिखना है, ठीक है, इसके घोंच घोंच करके नहीं लिखना है, खत्म। तो आई होप आपको अच्छा लगा होगा। कुछ भी दिक्कत होगा तो आप हमें कमेंट कीजिए और चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के बीच में फैला दीजिए और लोगों को मोटिवेट कीजिए, प्रेरित कीजिए इस चैनल से जुड़ने का। कुछ भी दिक्कत होगा तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं और प्लीज़ प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। Thank you.